गुद मॉर्णिंग फ्रेंज विशिंग एवरीवन एहपी एंड प्रोस्परस दिवाली आज है 25th of October करेंसी प्री मार्केट एनलेसिस पे आप सभी का स्वागत है डॉलार इंडेक्स अभी है 111.87 पिछले दो दिनों में specifically on 21st ये क्या हुआ जो 13th October वाला हाई है उसको चैलेंज करने का कोशिश क्या बढ़ते हैं अभी ये देखने वाला बात है कि ये जो trendline support में आके रुका है 21st October का जो closing था it is on the trendline support के just नीचे उसके previous incident में आप देखोगे तीन incidents में touch and go किया आया touch किया फिर उपर भाग गया आया नीचे touch किया फिर उपर भाग गया फिर आया even on 19th also वहां पे touch करके फिर उपर चला गया था स्टेन करने ही पाए था लेकिन first time यहां पे crawling कर रहा है what it means यानि यहां पे by seeing the previous incidences यहां पे touch करके फिर जूम करके उपर के तरफ जाना चाहिए था जो होनी ही रहा है what it means यानि यहां पे जो strength है थोरा सा यहां पे आने के बाद magnetic bounce जो होता था फिर टच करके जूम करके उपर के तरफ जाना पिंग पॉंग बॉल का ग्रेजुएली जे बॉल अब जमीन पे छोड़ोगे तो पहले higher jump करेगा फिर दूबारा next time जब वो ग्राउन को touch करेगा फिर उसके बाद जो bounce करेगा उसका height थोरा comparably previous case से कम होगा and gradually that height will over a period of time नीचे नीचे आता रहेगा similarly यहां पे वही दिखने को मिल रहा है what it means यहां पे जो buying power है यहां पे धीरे-धीरे weak हो रहा है यानि this is the first indication कि यहां पे strength कम हो रहा है मैं यहां पे यह नहीं बोलोंगा कि यह अभी नीचे जाएगा no तो यहां पे strength उपर जाने का जो धिरे-धिरे कम हो रहा है and these are the means indications that we are deriving from the price अभी हमें देखना है कि यहां पे यह नीचे के तरफ कैसे continue करता है कल अब देखो कि नीचे के तरफ continuation था नहीं एक छोटा spinning top बनाया है small body candle बनाया है यहां पे consolidate करने के बाद there are higher probabilities के it will head towards आपका 110 से 110.10 के तरफ so आने वाले जिरे में देखना है कि वो जाता है या नहीं जाता है dollar रुपी में आपका क्या हुआ अभी है 82.75 पहले आपका यह जो 19th October का जो breakout किया था उपर के तरफ यहां पर भी वही था एक बार जो previous resistance को break करने के बाद बापस नहीं आया था जो हमने previous analysis पे discuss किया था लेकिन यहां पे जब यह 19th October को उपर के तरफ breakout किया first time यह बापस चला आया है यानि कि यहां पे थोड़ा सा जो market sentiment है underline जो strength है वहां पे थोड़ा सा change आया है तो इसलिए आप देखाऊगे break करने के बाद 20 तारी को बापस नीचे आ गया and 21 को फिर further down आया कल market ज्यादा कुछ activity था नहीं अभी देखना है कि क्या यह 21 September के नीचे continue करता है या नहीं यह हमें आज या अपका 27 तारीक onwards हमें नहीं देखना पनेगा विकस्टो मुरभी भाई दूच के लिए मुंबाई holiday है तो इंडियन market में ज्यादा कुछ activity होगा नहीं आई यह देखते है जी बीप डॉलर जी बीप डॉलर में हमने यहाँ पे जो higher low बनाने के बाद हमारा जो target था यह higher high को break करना जो काफ़ी time हो से कर नहीं पा रहा था तो यहाँ पे यह जब तक आईदर यह high को तोरके उपर के तरफ higher high नहीं बनाता है यह low को तोरके यह higher low है उसको damage नहीं करता है तब तक यहाँ पे यह choppiness बढ़करा रहेगा और वही हम देख रहे है कि काफी choppiness है काल का एक special development है कि नया जो UK PM है, who is of Indian origin, Mr. Rishi Shinnak has taken charge that being the case, अभी यहाँ पे what sort of policy measures he is going to take from the government perspective and also BOJ what sort of initiatives they are taking, we need to watch both the two things very carefully अभी technically हमें क्या देखना है क्या यह जो swing high को तोरके उपर के तरफ देता है यह नहीं यह आने वाले दिनों में, अगर देता है then, यह जो sell of air, वो halt हो जाएगा, and we may expect some sort of retracement in the higher side GBP INR में भी similarly आप देखोगी यह जो high है, उसके उपर जो गया है, लेकिन close अभी तरफ convincingly दे नहीं पाया है हमें अभी इंतेजार है, higher close के लिए, तो क्या होगा, higher low हो गया, फिर higher high भी हो जाएगा, on closing basis पे, तो एक uptrend का शुरुवाद हम expect कर सेगा As of now, यह resistance यहां पर ले रहा है, इसको ऊपर जाना है तर इसके जो resistance zone है, आपका 93.30, 93.20 से 93.70 के बीच में उसको ऊपर close देना परेगा Euro-dollar में हम देखते है, Euro-dollar में यहां पर consolidations, वही है कि यह जो श्रिंग हाई है, इसको तोड़ने के लिए हमें इंतेजार करना पड़ेगा, same sort of analysis, तो यहां पर choppiness बड़कारा रहेगा, जब तक either high नहीं तोड़ता है, या low नहीं तोड़ता है, तो यहां पर देखना वाला Euro-NR पर यह जो higher high वाला trend को तोड़ दिया है, convincing, जो GBP-NR में तोड़ नहीं पाया, GBP-dollar में भी तोड़ नहीं पाया, Euro-dollar में भी तोड़ नहीं पाया, लेकिन यहां पर आप देखोगे, यह higher low बनाने के बाद, यह high को तोड़के fresh high बनाया है, यहां पर एक journey हो चुका है, higher higher low, अभी जब next on a bigger, means daily time frame पर दुबार आईए, बॉलिंजर बेंड के center band के तरफ आके support लेगा, that will be the best buying opportunity with a very small stop loss, dollar yen में यह 151.94 trade करने के बाद, on 21st of October हमने देखा है कि यहां पर BOJ का intervention था, वो हमारा market close होने के बाद था, रात के समय था, तो इसलिए हमने practically इसको इतना monitor करने ही पाया, लेकिन यहां पर दुबारा देखो एक बड़ा candle है, कहां पर है, high पर है 152, 151.95, 5 ticks का कम है, 152 and low के low में क्या है, इसलिए का एक range बना है, पहले भी आप देखोगे, एक 6 biggest का था, 146 and 140 का, एक 6 biggest था, यहां पर भी एक 6 biggest का एक interventions आया है, तो अभी फिर यह कल lower level पे आपका consolidate करने के बाद, उपर जाने का कोशिश करता है, अभी देखना है कि यह फिर दुबारा, previously जैसे 23 September और अनवर देखो यह price थोड़ा से उपर गया, फिर gradually crawl करके फिर उपर गया, क्या यह repeat करता है, या अभी एक lower high बनाने का कोशिश करता है, यह हमें आने वाले दिनों में देखना पड़ेगा, JPY-INR में क्या हो रहा है, JPY-INR पे आपका, यह double bottom के आसपास आपका base out कर रहा है, and वही जो आपक बड़ा candle for work, अभी यहाँ पर यह support लेके, यहाँ पर immediate resistance आएगा, 0.57 के आसपास आएगा, इसको तोलेगा, then and only then, हम उपर के तरफ एक expect कर सकते है, dollar candy में देखेंगे, dollar candy में क्या हुआ है, आपका, यह 21st October को fail हुआ है, फिर उपर जो high है, उसको challenge करने का, and नीचे के तरफ आपका 1.35 on the higher, lower side, and 1.39 on the higher side, इस range में काफी choppiness and volatility expect कर सकते है, एक बार इसके नीचे आजाएगा, काफी जल्दी आएगा, तो very well and good, तो एक impact on के लिए हम सोच सकते है, आप देखो कि यह जो आपका pin bar था, that is on 13th October, इसको इसके low को challenge करने है, काफी नीचे नीचे deep आपने का कोशिश क्या था, what it signifies, यह जो base है, base almost लग रहा है कि यह seal हो जुका है, that being the case, यहापे अभी हमें higher high higher low formations का इंतेजार करना पड़ेगा for buying opportunities, सबसे गंदी बात है, गंदी क्यों है, यह 7.32 के उपर है, मांतली में जैसे के हम regular basis में हम इसको discuss करने है, यह अगर 31st October तक यह close इस line के उपर, 7.2650 के उपर close दे देता है, तो बहुत गंदी बात है, because क्यों गंदी बात है, I don't know, actually means Chinese economy में क्या हो रहा है, मैं इतना details minutely, उनका activities में चेक नहीं कर रहा हूं, but technically यह बोल रहा है कि अगर यह by 31st इसके इसनी टाप का कंडल में close दे देता है, तो बहुत ही गंदी बात, गंदी बात का मतलब क्या है, यह 8.10, 8.11, why I am concerned about this 8.10, 8.11, because our rupee is very closely linked, we need to be very careful, UK oil में हम देखेंगे, यह आपका कल एक price rejection हुआ है अपार end पे, high 94.21, low 89.01, that in the case, अभी यह पे, यह जो low है, 88.81 का low बनाया था, on, 18th October, उसको low के निचे sustain करने ही पार है, एक बार इसके low के निचे sustain करेगा, then we may expect some, uh, downward movement towards 83.84, 10-year US Treasury में क्या है, 4.21 currently है, यह यह पे फिर, यह पे थोरा सा halt कर रहा है, because next market is waiting for FOMC, so, यह पे एक जो हमारा tentative target है, वो है आपका 4.4, it's a 4.50 के तरफ, so, over a period of time, यह उधर जाता है, क्या नहीं हमें देखना पड़ीगा, यह नहीं देखना पड़ीगा, यह नहीं हमें देखना पड़ीगा, यह यह trend line, तो और के निचे close नहीं देदेता है, उसके निचे follow-through नहीं देखता है, तब तक यहां पे by dips ही चलेगा, So, currency daily analysis, अभी के लिए इतना ही, आप सभी का दिन चूभो, If you like, if you like this, my presentations, please like the video, comment down, also share among the friend circles, so that those who are interested, those who are ready, means eager to learn or eager to understand the market perspective, तो some kuch उनको मिले, So, अभी के लिए इतना ही, wishing all a happy good day, means have a great day today, thank you and bye-bye.